अगर सोते समय आपके कान में कौकरोच चला जाता है तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए? गजब की जानकारी देंगे लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए देखे ध्यान रगिए जब भी किसी के कान में कौकरोच खुश जाए तो उसे निकालने के लिए आपको उसके कान को टॉर्च से देखने की कोशिश बिल्कुल नहीं करनी है क्योंकि कॉक्रोच को रोशनी से नफरत होती है और इसलिए हो सकता है कि ऐसे में कॉक्रोच रोशनी की वज़ा से कान के और अंदर खुश जाए। इसलिए बहतर रहेगा कि आप कॉक्रोच को बाहर निकालने के लिए एक चम्मत से कुकिंग ओयल को कान में डाल दें और पांच मिनट के बाद भी कॉक्रोच कान से बाहर नहीं आता है तो कान के पिछले हिससे को पकड़ कर और सर को साइड में करके कान को तेजी से हिलाए। पिर 90% chances हैं कि इससे cockroach बाहर आजाए पर अगर इसके बावजोद भी cockroach कान से बाहर ना आए तो तुरंत डॉक्टर के पास चले जाए